I welcome you all to Awakening Classes. Jammu division की जितनी भी इंपॉर्टेंट TOURIST DESTINATIONS हैं from exam point of view, उन सबको आज के इस लेक्चर में हम कवर करेंगे। इससे बाहर क्वेश्चन फ्रेम होने वाला नहीं है, आप इस पे कंप्लीटली रिलाई कर सकते हैं। पहले TOURIST DESTINATION देखने से पहले आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए जम्मू के डोगरा रूलर्स का। तो सबसे पहले डोगरा रूलर थे महाराजा गुलाब सिंह जी। इन्होंने 75 लाख रुपीस में जम्मू कश्मीर को खरीदा था ब्रिटिशर्स से, ठीक है। उसके बाद आते हैं महाराजा रणबीर सिंह जी, उसके बाद आ जाते हैं महाराजा प्रताप सिंह जी और उसके बाद आ जाते हैं महाराजा हरि सिंह जी। अगर आप चाहते हो हम डोगरा रूलर्स पे एक वीडियो लाएं तो आप कमेंट बॉक्स में हमें लिख देना। तो ये थे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, सबसे पहले महाराजा गुलाब सिंह जी, फिर रणबीर सिंह जी, फिर प्रताप सिंह जी और फिर महाराजा हरि सिंह जी। अब अगर हम स्टार्ट करते हैं हमारे लेक्चर को, सबसे पहली TOURIST DESTINATION है अमर महल। देखो अमर महल जो है वो तवी जो रिवर है, जम्मू की इंपॉर्टेंट रिवर है तवी रिवर, उसके राइट बैंक में है, ठीक है। तवी के राइट बैंक में क्या है? अमर महल। जैसे लेफ्ट बैंक में तवी के बाहू फोर्ट है तो राइट बैंक में क्या है? अमर महल। अब इसके साथ में, अमर महल के साथ में एक हेरिटेज होटल भी है जिसको, जिसका नाम है हरि निवास पैलेस। और अगर आपने हमारा थंबनेल देखा तो उसमें सबसे ऊपर वाला जो फोटो है वो हरि निवास पैलेस का ही है। और जो ये अमर महल है इसको किसने बनाया था? एक फ्रेंच आर्किटेक्ट थे, उन्होंने इसको बनाया था 1890s में, ठीक है। अमर सिंह, अब, अब अमर महल जो है ये किसके नाम पे है? ये अमर सिंह जी के नाम पे है। अमर सिंह कौन थे? अमर सिंह इन महाराजा प्रताप सिंह जो थे ना, इनके भाई थे और अमर सिंह के बेटे ही हैं महाराजा हरि सिंह। जो फोर्थ इंपॉर्टेंट और लास्ट इंपॉर्टेंट डोगरा रूलर थे ना महाराजा हरि सिंह, उनके फादर का नाम था महाराजा अमर सिंह, ठीक है। और इन्हीं के नाम पे ये अमर महल बनाया गया है। I hope आपको अमर महल समझ आया होगा। नेक्स्ट चलते हैं रघुनाथ टेम्पल। जम्मू का फेमस टेम्पल है, जम्मू डिस्ट्रिक्ट में है रघुनाथ टेम्पल। इसको ध्यान से समझना, इसको स्टार्ट करा था महाराजा गुलाब सिंह जी ने। इनकी जो मैनु इस्टेब्लिशमेंट में इंपॉर्टेंट रोल जो है महाराजा गुलाब सिंह ने, इन्होंने कंस्ट्रक्शन का वर्क स्टार्ट करा था 1835 में, बट इसको कंप्लीट नहीं ये कर पाए थे। इसको कंप्लीट किया था महाराजा रणबीर सिंह ने। कब किया था? 1860s में। और ये किसको डेडिकेटेड है मंदिर? ये लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड है। नाम से ही पता चले रघुनाथ मतलब राघव, राम भगवान का मंदिर है, तो लॉर्ड विष्णु को ही ये डेडिकेटेड है। इसके अंदर 7 हिंदू श्राइन्स हैं इस कॉम्प्लेक्स के अंदर। ये पूरा एक कॉम्प्लेक्स है, इसके अंदर 7 हिंदू जो है श्राइन्स हैं। और इसकी एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर है कि यहाँ पर एक संस्कृत लाइब्रेरी है जो महाराजा हरि सिंह ने बनाई थी, और जो यहाँ से सोर्स निकलता है शारदा स्क्रिप्ट का, ठीक है। शारदा स्क्रिप्ट जो है बेसिकली वो यहाँ से इसका सोर्स है। और एक और चीज यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट या, याद रख सकते हो कि ये जो कॉम्प्लेक्स है ना, इसके अंदर बहुत सारी पेंटिंग्स हैं जो कहाँ से इंस्पायर हैं? रामायणा से।
महाभारता से और भगवत गीता से। तो यहाँ पर बहुत सारी पेंटिंग्स हैं जो रामायणा, महाभारता और भगवत गीता से इंस्पायर हैं, ठीक है, आप ये याद रख सकते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट is Ranbireshwar temple. ये भी इंपॉर्टेंट मंदिर है जम्मू डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। रणबीरेश्वर मंदिर ये शिवा का टेंपल है, जैसे वो विष्णु का टेंपल था ना रघुनाथ टेंपल, तो ये रणबीरेश्वर टेंपल आपको पता होना चाहिए, ये शिवजी जी का मंदिर है। और ये माना जाता है, कुछ ये कहते हैं कि नॉर्थ इंडिया का लार्जेस्ट टेंपल है, तो वन ऑफ the largest और ओल्डेस्ट टेंपल नॉर्थ इंडिया का शिव जी को डेडिकेटेड रणबीरेश्वर टेंपल है। इसको महाराजा रणबीर सिंह जी ने बनाया था, इसलिए इसका नाम रणबीरेश्वर टेंपल है। और देखो यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट और JKSSB क्वेश्चन भी पूछती है, इस मंदिर के अंदर सवा लाख, 1.25 लाख छोटे छोटे लिंगम हैं, शिवलिंग छोटे छोटे हैं, और ये कहाँ से लाए गए हैं? नर्मदा रिवर से। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसके साथ एसोसिएटेड। अब बाद में क्या होता है, बाद में यहाँ पर एक पार्क भी बनाया जाता है इस टेंपल की बैक साइड में। इस पार्क का नाम है यशोकरण पार्क। अब ये यशोकरण पार्क जो है ये किसकी मेमोरी में बनाया गया है? यशो राज्य लक्ष्मी की मेमोरी में। अब महारानी यशो राज्य लक्ष्मी कौन थे उनको समझो। देखो हमने महाराजा हरि सिंह तक पढ़ा था जो लास्ट डोगरा रूलर थे, उनके बेटे हैं आगे करण सिंह जी, ठीक है। अब जो करण सिंह की वाइफ है ना, उनका नाम है महारानी यशो राज्य लक्ष्मी। तो उनकी याद में जो है ये है यशोकरण पार्क बनाया गया है, और ये कहां पर है? रणबीरेश्वर टेंपल की बैक साइड में, आपने ये याद रखना, ठीक है। Next important is Bhimgarh fort. आप थंबनेल में जो नीचे फोर्ट देख रहे हो वो बेसिकली भीमगढ़ फोर्ट ही है। भीमगढ़ फोर्ट कहां पर है? रियासी डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। इसको बनाने का काम जो इनिशिएट किया था, इनिशिएशन बता रहा हूं, वो किया था किंग भीमदेव रस्याल ने। देखो कंप्लीट इन्होंने नहीं करा था। इस भीमगढ़ फोर्ट को बनाने का पूरा श्रेय जाता है महाराजा ऋषिपाल राणा जी को, और मैक्सिमम जो इन्होंने पार्ट है इन्होंने ही बनाया था। और अगर आपको पेपर में क्वेश्चन आता है कि भीमगढ़ फोर्ट को किसने बनाया था, तो आपको ऑप्शन में महाराजा ऋषिपाल राणा ही होगा और आपने उसी पे मार्क करना है, ठीक है। और इसको बाद में रेनोवेट किया था महाराजा गुलाब सिंह ने, जब वो रूलर थे उन्होंने अपने टाइम में इसको वापस रेनोवेट करा था, तो आपने ये फैक्ट भी याद रखना है। और एक और ऋषिपाल राणा जी के रिलेटेड एक फैक्ट आप याद रख सकते हो, इनको फाउंडर ऑफ रियासी डिस्ट्रिक्ट भी कहा जाता है। तो फाउंडर ऑफ रियासी किसको कहा जाता है? ऋषिपाल राणा जी को, ठीक है, आपने ये भी याद रखना है। नेक्स्ट, यहाँ पर ना इस मंदिर के एंट्रेंस में दो स्टैचू हैं, तो आपने याद रखना है वो कौन से, एक तो गॉडेस महालक्ष्मी का और दूसरा लॉर्ड हनुमान जी का यहाँ पर स्टैचू है। तो ये दो फैक्ट आप यूज कर सकते हो। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज इसकी ये भी है कि ये जो फोर्ट था ना, बेसिकली ये डोगरा रूलर ने क्यों बनाया था, तो दो रीजंस की वजह से बनाया था। एक तो यहाँ पर ये अपना खजाना वगैरह स्टोर करते थे, स्टोर हाउस की तरह यूज करते थे, ट्रेजरी वगैरह थी। दूसरा आर्मरी, अपने वेपन्स रखने के लिए भी इस फोर्ट को यूज किया जाता है, ठीक है। तो भीमगढ़ फोर्ट कहाँ पर है? रियासी में, आपने याद रखना है। Next important is Ramnagar fort. तो रामनगर उधमपुर में है, तो रामनगर फोर्ट भी कहां पर है? उधमपुर में। और किस बैंक किसके बैंक में है? तो मनसा देवी नाला के बैंक में है, ठीक है, किनारे में है मनसा देवी नाला के। और इसको किसने बनाया ये पूछा जाता है, राजपूत राजा सुचेत सिंह जी ने इसको बनाया है। तो ये राजा सुचेत सिंह जी कौन थे? ये बेटे थे रणबीर सिंह जी के, ठीक है। तो ये भी आप फैक्ट याद रख सकते हो। तो इसको किसने बनाया था? राजपूत राजा सुचेत सिंह जी ने बनाया था। अब रामनगर फोर्ट जैसे उधमपुर में है, वैसे एक और फोर्ट है शीश महल फोर्ट। शीश महल फोर्ट भी रामनगर में है, ठीक है। शीश महल फोर्ट कहां पर है? रामनगर। जैसे रामनगर फोर्ट उधमपुर में है, शीश महल फोर्ट कहां पर है? रामनगर में। तो ऑटोमेटिकली वो कहां पर हुआ? उधमपुर में। और इसको किसने बनाया था? राजा राम सिंह जी ने 1885 में। ये भी फैक्ट आप याद रख सकते हो। तो अभी हमने क्या सीखा कि रामनगर फोर्ट जो है वो उधमपुर में है, इसको राजा सुचेत सिंह जी ने बनाया है। और शीश महल फोर्ट जो है वो रामनगर में है, तो राम रामनगर उधमपुर में है, तो ऑटोमेटिकली वो भी कहां पर आ गया? उधमपुर में। और किसने बनाया इसको? राजा राम सिंह जी ने बनाया है, ठीक है। ये कुछ फैक्चुअल डेटा आपको याद ही रखना पड़ेगा एग्जाम के लिए, और इसमें से क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, दो दो क्वेश्चन आते ही रहते हैं यहाँ से। Next is Akhnoor fort, important fort है अखनूर, जम्मू डिस्ट्रिक्ट में है। और आपको ये याद रखना है ये आर्कियोलॉजिकल साइट है इंडस वैली सिविलाइजेशन। देखो जो इंडिया की इंडस वैली जो वाला एरिया था, वहां पर जो सिविलाइजेशन थी हड़प्पन या इंडस वैली सिविलाइजेशन जिसको कहते हैं, उसकी एक आर्कियोलॉजिकल साइट भी है, मतलब उसके जो रेमिनेंट्स है ना वो यहाँ पर भी पाए जाते हैं। इसको कंस्ट्रक्शन जो स्टार्ट करी थी वो किसने करी थी? 1762 में राजा तेग सिंह जी ने, ठीक है। और कंप्लीट करी थी इनके सक्सेसर राजा आलम सिंह जी ने 1802 में। अब देखो यहाँ पर ना पेपर में क्या होता है, ऑप्शंस में मैक्सिमम राजा तेग सिंह जी होता है, ठीक है। JKSSB के मैक्सिमम ऑप्शंस में यही होता है, तो आप इसको मार्क करोगे। अब अगर कई बार सक्सेसर का नाम आ जाए तो आपने दोनों नाम याद रखने, कोई पता नहीं होता आपकी शिफ्ट में किस तरह का क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अब एक और चीज यहाँ पर जो अखनूर फोर्ट की सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि देखो बेसिकली महाराजा गुलाब सिंह जी के बारे में हिस्ट्री समझो पहले। महाराजा गुलाब सिंह जी जो थे वो महाराजा रंजीत सिंह, आपको पता है जो पंजाब के रूलर थे महाराजा रंजीत सिंह जी, उनके अंडर वो गवर्नर थे, ठीक है। अब उनके अंडर गुलाब सिंह जी ने बहुत लड़ाइयां लड़ी। अब महाराजा रंजीत सिंह क्या करते हैं, महाराजा गुलाब सिंह जी को जम्मू का राजा डिक्लेयर कर देते हैं। और जम्मू का राजा कब डिक्लेयर करते हैं इनको, ये डेट याद रखना 17 जून 1822 में। हिस्ट्री में क्वेश्चन पूछते हैं, 17 जून 1822 में महाराजा रंजीत सिंह महाराजा गुलाब सिंह जी को जम्मू का राजा डिक्लेयर करते हैं। अभी महाराजा नहीं बने, महाराजा वो 1846 में बने जब उन्होंने ब्रिटिशर्स से खरीदा था। तो राजा गुलाब सिंह जी को राजा डिक्लेयर कर दिया जाता है जम्मू को। और कहां पर डिक्लेयर किया जाता है? इसी फोर्ट में, ठीक है। यहाँ पर एक जियोपोटा घाट है, एक ट्री के पास, जियोपोटा ट्री के पास, और चेनाब के रिवर बैंक में, चेनाब के किनारे जियोपोटा ट्री में के पास इनको क्या किया जाता है, राजा डिक्लेयर किया जाता है जम्मू का। कौन करते हैं? महाराजा रंजीत सिंह। और ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हिस्ट्री में क्वेश्चन फ्रेम होता है, ठीक है।
नेक्स्ट पे चलते हैं डनीदार फोर्ट। तो डनीदार फोर्ट राजौरी डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन तो फेवरेट है JKSSB का, हर बार ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं। डनीदार फोर्ट कहां पर है, या ये पूछ लेंगे, या इसको बनाया किसने था, इसको बनाया था मियां हत्तू ने। और या ये पूछ लेते हैं रजौरी के गवर्नर कौन हैं, ठीक है, तो ऑप्शंस में मियां हत्तू होते हैं। तो मियां हत्तू बेसिकली गवर्नर थे रजौरी के और उन्होंने डनीदार फोर्ट को बनाया था। अब इस फोर्ट का क्या पर्पस था, तो ये दो काम करता था, एक तो फूड ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए यूज होता था और डिफेंस पर्पसेस के लिए भी डोगरा फोर्सेस इस फोर्ट का यूज करते थे। डनीदार फोर्ट आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट फोर्ट रजौरी में दो फोर्ट है, एक डनीदार फोर्ट इंपॉर्टेंट है, दूसरा इंपॉर्टेंट फोर्ट है चिंगस फोर्ट, ठीक है। चिंगस फोर्ट या चिंगस किला भी कहते हैं इसको। इसको मुगल एम्परर जहांगीर ने बनाया था, ठीक है। इसको वन नाइट फोर्ट भी कहते हैं। अब वन नाइट फोर्ट कहने का रीजन ये है कि बेसिकली क्या होता था, मुगल्स जब लाहौर की तरफ जाते थे ना, मुगल्स जब लाहौर की तरफ जाते थे या आते थे वहां से, तो एक रात इस जगह को एक as a halting station use करते थे, मतलब रुकने के लिए यूज करते हैं, इसलिए इसको वन नाइट फोर्ट भी कहते हैं। तो आप इसको याद रख सकते हो। बेसिकली वो कश्मीर की तरफ जब जाते थे इसी और इसको हॉल्टिंग स्टेशन की तरफ यूज करते थे। तो ये इंपॉर्टेंट हमने देख लिया TOURIST DESTINATION. अभी कंप्लीट नहीं हुई है, क्विक डाइजेस्ट जब तक आप कंप्लीट नहीं करोगे तब तक कंप्लीट नहीं होता टॉपिक आपका। तो क्विक डाइजेस्ट में जो भी बचते हैं इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन उनको हम कवर कर लेते हैं। देखो दो चीजें यहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट होती है, एक बलिदान भवन है और एक बलिदान स्तंभ है, ठीक है। बलिदान स्तंभ जम्मू में है और बलिदान भवन राजौरी में है, तो ये आपको डिफरेंस पता होना चाहिए, ठीक है। अब आपको पता है कठुआ में हीरानगर जगह है, तो हीरानगर फोर्ट कहां पर है, कठुआ में है, और किसके नाम पे है, राजा हीरा सिंह के नाम पे है। तो हीरानगर फोर्ट जो है वो कहां पर है, कठुआ में, और राजा हीरा सिंह के नाम पे है, ठीक है। नेक्स्ट पुंछ फोर्ट, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। पुंछ फोर्ट की फाउंडेशन किसने रखी थी, पुंछ फोर्ट को स्टार्ट करा था, फाउंडेशन इसकी रखी थी अब्दुल रज्जाक खान ने, बट इसको कंप्लीट किया था रुस्तम खान ने। देखो जब दोनों का नाम किसी में है ना तो आपको दोनों नाम आने चाहिए। इनिशिएशन किसने की, खत्म किसने की, मेनली तो रुस्तम खान ही देता है ऑप्शन में, बट कोई पता नहीं होता अब्दुल रजाक हो रुस्तम खान हो ही ना ऑप्शन में, तो आपको दोनों ऑप्शंस का आइडिया होना चाहिए, ठीक है। Next is Peerkho temple, important temple है जम्मू डिस्ट्रिक्ट में, शिवा को डेडिकेटेड है ये टेम्पल, और यहाँ पर क्या है, इसके साथ में एक जामावंत केव भी है, ठीक है। जामावंत अगर आपको रामायण से फीचर पता हो जामावंत, तो जामावंत केव जो है वो भी इस पीरखो टेम्पल में ही है, तो आप इस अगर जम्मू में रहते हो तो इस टेम्पल को विजिट कर सकते हो। नेक्स्ट इज शिवखोड़ी, ये तो इंपॉर्टेंट रिलीजियस साइट है हिंदूज की शिवखोड़ी, और ये कहाँ पर है, रियासी के पूनी ब्लैक पूनी ब्लॉक में है ये, और ये किसको डेडिकेटेड है, लॉर्ड शिवा को, ठीक है। अभी शिवरात्रि आ रही है तो यहाँ पर शिवरात्रि में बहुत बड़ा मेला भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो हमारी टूरिस्ट डेस्टिनेशन है that is Peer Mitha tomb. तो पीर मिठा टॉम कहाँ पर है? जम्मू डिस्ट्रिक्ट में, आपने ये याद रखना है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट साइट आ गई बाहू फोर्ट। देखो बाहू फोर्ट जो है वो जम्मू डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, और इसको किसने बनाया था? राजा बहुलोचन ने, ये आपने पहले याद रखना है, ठीक है। राजा बहुलोचन ने ये बनाया था। उसके साथ आपको पता है एक पार्क भी है और दूसरा बाहू फोर्ट के पास आपको पता है एक एक्वेरियम है। वो लार्जेस्ट, ध्यान से याद रखना, वो इंडिया का largest underground fresh water aquarium है। तो जो बाहू फोर्ट के साथ एक्वेरियम है ना, वो इंडिया का लार्जेस्ट, सबसे बड़ा अंडरग्राउंड फ्रेश वाटर एक्वेरियम है, उसको कहते हैं, आपने याद रखना। वहां पर बाबे वाली माता का मंदिर भी है, ये भी आप फैक्ट याद रख सकते हो। और इंपॉर्टेंट चीज, ये राजा बहुलोचन जो है ना, इन्हीं के भाई थे राजा जम्बूलोचन, ठीक है। इनको फाउंडर ऑफ जम्मू भी कहते हैं। तो राजा जम्बूलोचन को ही फाउंडर ऑफ जम्मू कहते हैं। तो ये किसके भाई थे? राजा बहुलोचन के। एक तो ये क्वेश्चन पूछता है, एक और क्वेश्चन पूछता है कि मतलब आप हमें बताओ कि जम्मू कश्मीर की सबसे पहली प्लान्ड सिटी कौन सी थी, ठीक है। प्लान्ड सिटी मतलब पूरी प्लानिंग से जिस सिटी को प्रिपेयर करा गया था, उसको बनाया गया था, प्लान्ड सिटी कौन सी थी? तो वो आर एस पुरा है। तो आर एस पुरा कहाँ पर है? जम्मू डिस्ट्रिक्ट में, आपने याद है, इसलिए इसको नवा शहर भी कहते हैं, नवा शहर भी कहते हैं, ठीक है। आप ये फैक्ट याद रख सकते हो। देखो ये छोटी छोटी फैक्ट्स हैं टूरिस्ट डेस्टिनेशन के साथ ही मैं कवर कर रहा हूँ एक दो चीजें, ताकि आपको जब एग्जाम है तो आपको प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। Next important is Purmandal. Purmandal को हम छोटा काशी भी कहते हैं, ठीक है। परमंडल का दूसरा नाम छोटा काशी भी है और ये सांबा डिस्ट्रिक्ट में। इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछता है कि परमंडल कौन से रिवर के बैंक में है, तो देविका रिवर के बैंक में है परमंडल, आपने ये चीज याद रखनी है। नेक्स्ट और important site from Rajouri district, ठीक है, शाहदरा शरीफ, ठीक है। ये एक होली श्राइन है और श्राइन किसको डेडिकेटेड है? बाबा गुलाम शाह बादशाह को, ठीक है। और ये कहाँ पर है? रजौरी डिस्ट्रिक्ट में। और इंपॉर्टेंट फैक्ट एक और भी बता देता हूँ, रजौरी में एक यूनिवर्सिटी भी है बीजीएसबीयू नाम से, बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी, ये भी बाबा गुलाम शाह बादशाह जी के नाम पर इस यूनिवर्सिटी का भी नाम रखा गया। तो शाहदरा शरीफ आप याद रख सकते हो। और ये होली श्राइन कहाँ पर है? रजौरी डिस्ट्रिक्ट में। Next is Panch Bakhtar temple. Panch Bakhtar temple को रुपए वाला मंदिर भी कहते हैं। तो ये जो फैक्ट होते हैं ना, किसको क्या कहते हैं, ये आपको याद रखना है, पेपर में क्वेश्चन फ्रेम होता है, आप प्रीवियस ईयर पेपर्स उठा लो, ये सारे क्वेश्चन वहां पर आए हुए हैं। और ये one of the oldest Shiva temple माना जाता है जम्मू डिस्ट्रिक्ट का, तो ये फैक्ट भी आप याद रख सकते हो। तो आज के लेक्चर में जम्मू डिस्ट्रिक्ट में इतनी ही इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशंस थी, इससे बाहर क्वेश्चन फ्रेम नहीं होने वाला है। कश्मीर पे भी हम बहुत जल्द एक वीडियो लाएंगे जिसमें कश्मीर डिवीजन की सभी टूरिस्ट डेस्टिनेशन को कवर करेंगे। अगर आप चाहते हो कि जम्मू कश्मीर के रिलेटेड जो आपके सिलेबस में चीज़ें मेंशन है उसके रिलेटेड वीडियो लाई जाए और ये डोगरा रूलर्स के रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लाए जाएं, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, हम उस पर काम करेंगे, ठीक है। और अगर हम आप चैनल में नए हैं, अगर आपको कंटेंट पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें उन तक जो कॉम्पिटिटिव की प्रिपरेशन करें। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, उसको ज्वाइन करें। पीडीएफ वहीं पे हम शेयर करते हैं और रोज नौ बजे वहां पर क्विज भी होता है आपका। और उसके साथ अगर आप JKSSB VLW finance account से किसी की भी तैयारी कर रहे हो, प्लेलिस्ट में जाओ, आ, हमने सारे कोर्सेज डाले हुए हैं, एमसीक्यू सीरीज भी चल रही है कंप्यूटर की, साइंस की, आप देख सकते हो, अपनी जरूरत के अकॉर्डिंग लेक्चर्स ले सकते हो। Thank you so much for watching.